नमस्कार साथियों, जय हिंद। मेरा नाम है प्रितेश जोशी और आप सभी का स्वागत है Rajasthan exam by mission Gyan के इस चैनल पर। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ ठीक होंगे, बढ़िया आपकी तैयारी चल रही होगी और दिन ब दिन तैयारी में तेजी आती जारी होगी। तो आज हम चर्चा करने वाले हैं BSTC में राजस्थान इतिहास, कला और संस्कृति के महत्वपूर्ण टॉपिक्स के बारे में। देखो क्या है कि एग्जाम नज़दीक है, अब सिर्फ और सिर्फ हमारे पास समय बचा है रिविजन का। रिविजन अपने आप में उतना ही इंपॉर्टेंट होता है जितनी तैयारी का। यानी कि अगर किसी ने एक महीने तैयारी करी है और 20 दिन उसने खूब अच्छे से पढ़ा है, लेकिन उसने 10 दिन रिवीजन नहीं किया तो तैयारी पूर्णतः विफल है। और कोई ऐसा व्यक्ति है जिसने 20 दिन जो है वो ठीक ठाक से पढ़ा है और 10 दिन बहुत अच्छे से रिवीजन किया है, तो उसके ज़्यादा अंक लाने के चांसेस यहाँ पर पूर्णतः बढ़ जाते हैं। ये बिल्कुल एक सिंपल सी साइंस है, हर एग्जाम के अंदर आप इसको लगाओगे तो आपका बेड़ा जो है वो पूर्णतः पार हो जाएगा। इस पूरे के पूरे सेशन में हम ये चर्चा तो करेंगे कौन-कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है, पर उन टॉपिक्स के अंदर क्या-क्या बातें ध्यान रखनी है उसको अपन बढ़िया तरीके से समझने की कोशिश करते हैं। चलिए भाई, तो हम सबसे पहले टॉपिक्स की बात करते हैं। जब मैं, जब राजस्थान इतिहास की बात करता हूँ, राजस्थान के जीके वाली पार्ट की बात करता हूँ, तो उसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट तौर पे इतिहास और कला संस्कृति के टॉपिक्स आते हैं। तो पहले तो सर हम इन दोनों में डिवाइड कर लेते हैं, इतिहास और कला संस्कृति। देखो भाई, ये तो हो गया साहब हमारा इतिहास वाला टॉपिक, जो कि अपने आप में बहुत ज्यादा वास्ट है, बहुत ही ज्यादा बड़ा है, और कला संस्कृति वाला टॉपिक हो गया जो कंपैरेटिवली छोटा है। तो हम इसमें से क्या करें, कैसे करें? सबसे पहले हम इतिहास की बात करते हैं। देखो इतिहास के अंदर पहला टॉपिक देखने को मिलेगा आपको राजवंश। अब लाडलो, ये जो राजवंश है, जो लिखा हुआ राजवंश है, वो अपने आप में पूरे के पूरे मध्यकालीन इतिहास को पूर्णतः बताता है। राजस्थान के कितने सारे राजवंश हैं, उनको हम कैसे इंपॉर्टेंट तौर पे याद रखें, हर राजवंश के इतने सारे राजा हैं तो कैसे याद करें। तो इसका देखो एक सिंपल सी बात है, आपको राजवंश स्पेसिफिकली करने कौन कौन से, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे सबसे पहले आप पढ़ लो मेवाड़। मेवाड़ में भी आपको सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट राजवंशों के ऊपर, इंपॉर्टेंट राजाओं के ऊपर फोकस करना है। सारे के सारे राजा इंपॉर्टेंट है, पर एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो कौन इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, तो सबसे पहले आप इंपॉर्टेंट तौर पे याद रखो बप्पा रावल, फिर आप स्पेसिफिकली याद रखो महाराणा कुंभा को, <clears throat> Maharana सांगा को, महाराणा प्रताप को। अगर आप ये चार इंपॉर्टेंट राजाओं की बात करोगे तो आपका मेवाड़ जो है उसमें से मैक्सिमम क्वेश्चन अगर कोई आएगा तो आसानी से, बड़ी आसानी से पूर्णतः अटक जाएगा। इसके अलावा सर, इसके अलावा हम इंपॉर्टेंट बात करते हैं जोधपुर की, यानी कि राठौड़ राजवंश की। अब राठौड़ राजवंश हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो आप इंपॉर्टेंट तौर पर किन चीजों के बारे में ध्यान रखोगे? सर हम जसवंत सिंह के बारे में याद रखेंगे, सर हम तख्त सिंह के बारे में याद रखेंगे। इसी के साथ साथ में अगर इंपॉर्टेंट तौर पर बात कर रहे हैं तो हम याद रखेंगे मालदेव के बारे में। अब सारे राजाओं को अपन याद नहीं कर सकते, उनकी दो दो तीन तीन इंपॉर्टेंट बातें। जैसे क्वेश्चन पूर्णतः बना हुआ है कि हसमत वाला राजा किसे कहा जाता है। अब ये क्वेश्चन चाहे कितनी भी बार आए, अगर हम इन क्वेश्चन में गलती करके आ रहे हैं तो फिर समस्या वाली बात है। देखो इसके अलावा लाडलो, अपने बीकानेर वाला जो राजवंश है उसको इंपॉर्टेंट तौर पे याद रख लो। उसके अंदर भी आपको याद रखना है साहब रायमल का याद रखना है, सरदार सिंह याद रखना है, इसी के साथ साथ में आपको कछवाहा राजवंश याद रखना है, ठीक है, कछवाहा राजवंश यानी कि मैं स्पेसिफिकली बात कर रहा हूं जयपुर वाले राजवंश की, ठीक है। तो ये चार बातें अपन ने कर ली। इसके अंदर भी इन राजाओं से जुड़ी हुई जो युद्ध है उनमें से सिर्फ महत्वपूर्ण युद्ध याद, याद रखने हैं। इनके दौरान अगर कोई कला संस्कृति से रिलेटेड कोई घटना हुई तो उसको इंपॉर्टेंट तौर पे याद रखना। जैसे उस्ता कला जो बीकानेर से जुड़ी हुई किस राजा के समय पर हुई, यहां से क्वेश्चन आ जाता है। तो राजवंश अपने आप में बहुत बड़ा टॉपिक है, उसमें समय मत बिताओ, सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को बार बार याद करते रहो। जैसे जो ये आपकी लाइव क्लासेस हुई थी उस दौरान जितने भी इंपॉर्टेंट राजा थे किसी ना किसी क्वेश्चन के दौरान जो है वो पूरे तरीके से कवर हो गए हैं, तो इसकी बात समस्या आपकी खत्म हो जाती है। देखो फिर आपका नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है ब्रिटिश वाला। ब्रिटिश देखो यहाँ पे आपको लगेगा सब ये कौन सा शब्द है, तो देखो राजस्थान के अंदर अंग्रेजों के आगमन के साथ ही हम देखते हैं कि राजस्थान की जो पूरी की पूरी राजनीतिक व्यवस्था है, सामाजिक व्यवस्था है, वो पूर्णतः बदल गई थी। अब जब मैं ब्रिटिश काल की बात कर रहा हूं तो इसके अंदर आप कौन कौन सी चीजें पढ़ोगे? सर हम इसके अंदर इंपॉर्टेंट तौर पर अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति पढ़ेंगे। हम अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति के साथ साथ में लिख देता हूं जिससे आप चीजें याद रहो। अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति के साथ साथ में सर हम एकीकरण, प्रजामंडल इंपॉर्टेंट तौर पर पढ़ेंगे और साथ साथ में हम एकीकरण की बात करेंगे। अब मेरी बात यहां पर बिल्कुल ध्यान से सुनना। अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति में कैंटोनमेंट से, यानी जितने भी कैंटोनमेंट है वहां से क्वेश्चन पूर्णतः पूछ लेते हैं, कोटा से क्वेश्चन पूछ लेते हैं, नसीराबाद से क्वेश्चन पूछ लेते हैं, औवा से क्वेश्चन पूछ लेते हैं। ये मुख्यतः यहीं से फैक्ट्स आपके ज्यादा से ज्यादा याद करने वाले। फिर प्रजामंडल आंदोलन का तो मैं आपको सिंपल सी बात बता चुका हूं, प्रजामंडल आंदोलन को बहुत ज्यादा नहीं पढ़ना। क्या पढ़ना है? प्रजामंडल की कहां स्थापना हुई, किसने स्थापना करी, जिला मतलब जो पूरी की पूरी प्रजामंडल था वो, और इंपॉर्टेंट तौर पे उसके स्थापना करता। यहां से ही क्वेश्चन अटकेगा, इतना ही क्वेश्चन हमारे आएगा। इसके अलावा साहब एकीकरण तो सातों चरण की बात है। अब एकीकरण से आप एक चीज नोटिस करोगे कि कौन से चरण के अंदर किन का विलय हुआ, ये क्वेश्चन आ जाता है। आखिरी चरण और पहले चरण से सबसे ज्यादा क्वेश्चन आता है। जैसे मत्स्य संघ से जो है वो सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूर्णतः अटकते हैं। ईयर से और साथ साथ में तारीखों से भी हमें क्वेश्चन देखने को मिलता है। राजस्थान दिवस कब मनाया जाता है और किस वजह से मनाया जाता है, वहां से क्वेश्चन अटकता है। तो ये जो पूरी की पूरी क्लासेस हुई है ना, इस पर आप कॉन्फिडेंस रखो, यहां से फैक्ट आपको पूर्णतः देखने को मिलेंगे। तो इन सारे के सारे टॉपिक पे आपको फोकस करना है, लेकिन कितना पढ़ना है उसकी लिमिट मैं यहां पर बता चुका हूं, इस बात का पूर्णतः ध्यान रखना। चलो इसके अलावा साहब यहां पर मैंने एक शब्द लिखा है व्यक्ति। देखो व्यक्ति विशेष से क्वेश्चन पूर्णतः आ जाते हैं, जैसे बीरबल सिंह से क्वेश्चन आ जाएंगे। इसके अलावा हमें देखने को मिलते हैं कि गोकुललाल असावा, गोकुल भाई भट्ट, भोगीलाल पांड्या, ये ऐसे के ऐसे लोग जिनका अपना अपना इंपॉर्टेंट तौर पे योगदान रहता है। जैसे अगर जनजातीय आंदोलन की बात करें तो गोविंद गिरी से क्वेश्चन आ जाएंगे, मोतीलाल तेजावत से क्वेश्चन आ जाएंगे। तो इस बात का ध्यान रखो, जो व्यक्ति विशेष जिनका राजस्थान की सामाजिक तौर पर, राजनीतिक तौर पर बड़ा योगदान रहा है, उनके बारे में दो दो तीन तीन फैक्ट्स जो है आपको इंपॉर्टेंट तौर पे याद रखने ही है। और इन व्यक्तियों को अपन किसी ना किसी क्वेश्चन में, चाहे वो मैराथन हो, चाहे वो इंपॉर्टेंट तौर पे क्लासेस हो, उन सब में अपन ये बात कर चुके हैं, तो ये भी अपना हो जाएगा।
फिर क्वेश्चन आता है आपका सभ्यता से। सभ्यता से मैक्सिमम क्वेश्चन किससे आता है साहब? आहड़ सभ्यता से क्वेश्चन आ जाता है, बैराट से आ जाता है, या फिर हमें कालीबंगा से देखने को मिलता है। ये तीनों ही सभ्यता हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और यहीं से ही क्वेश्चन पूर्णतः अटकते हैं। क्वेश्चन भी क्या आता है, कौन सी नदी के किनारे है, किसने उसका उत्खनन किया और क्या चीजें मिली। अब ये बोलने में तो बहुत आसान लग रहा है कि सर तीन ही क्वेश्चन, लेकिन फैक्ट्स बहुत सारे हो जाते हैं। तो इसका सबसे आसान तरीका क्या है कि जो क्लासेस हमने देखी है उनको बढ़िया तरीके से रिवाइज कर लोगे तो वहीं से ही चीजें आपको देखने को मिलेंगी। तो इतिहास का बहुत बड़ा मेजर पार्ट है, लेकिन आप इतिहास से भी ज्यादा किस पे फोकस करोगे तो सर कला संस्कृति के ऊपर फोकस करेंगे। अब कला संस्कृति को कैसे रिवाइज करना है उसकी थोड़ी सी बात ध्यान रख लेते हैं। अपने हाथ में राजस्थान का एक बढ़िया सा मैप ले लो, नया वाला मैप ले लो, कोई परेशानी वाली बात। उस नए वाले मैप के अंदर जितने भी आपके जिले दे रखे हैं उसमें जो जो भी इंपॉर्टेंट घटनाएं जुड़ी हुई है हर जिले में छोटी छोटी बात लिख लो। ऐसे अगर करोगे तो चार पांच मैप के अंदर पूरी की पूरी राजस्थान इतिहास कला संस्कृति खत्म हो जाएगी। अब आप कहोगे साहब पांच मैप में, बिल्कुल। जैसे अगर मैं जयपुर की बात करता हूं तो आप क्या करो, एक मैप के अंदर जयपुर के जो राजवंश है उनके बारे में चर्चा कर लो, कछवा लिख लो। साथ साथ उसी मैप के अंदर आप जयपुर की जो सभ्यता है उसको याद कर लो, जयपुर के जो प्रजामंडल है उसके बारे में याद रख लो। और इंपॉर्टेंट तौर पर जैसे एग्जाम्पल के तौर पे एकीकरण की प्रक्रिया में जयपुर कब आया, वो सिर्फ और सिर्फ उस जिले के साइड में ही बड़ी बड़ी हेडिंग लगा के रख दो। अभी मैं एक छोटा सा यहां पर आपको एग्जाम्पल भी देके बताऊंगा। इसके अलावा सर कला संस्कृति के अंदर इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करते हैं तो दुर्ग है। अभी दुर्ग अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि दुर्ग जो है वो हमें वहां पर क्या घटनाएं हुई, कोई अगर उससे युद्ध हुआ, कोई राजवंश है या फिर दुर्ग में जुड़ा हुआ कोई मंदिर है, कोई अलग प्रतिमा है, वो हमें पूर्णतः बताते हैं। तो दुर्ग हमारे लिए अपने आप में इंपॉर्टेंट आ जाता है। जैसे बाला किला अलवर के अंदर है, ये 2018 की बीएसटीसी में क्वेश्चन पूछा गया है, तो इंपॉर्टेंट हो जाता है। फिर इसके अलावा सर ये नृत्य वाला टॉपिक जो है वो अपने आप में इंपॉर्टेंट है। ये मैं वो टॉपिक लेकर आया हूं जहां से क्वेश्चन बनने के चांसेस ज्यादा बनेंगे। नृत्य भी आसानी से करना है साहब, बिल्कुल एक जिला बनाना, आपको राजस्थान का मैप बनाना है और चीजों को याद करना है। इसके अलावा साहब लोक देवता, देखो पाबू जी, साथ साथ में आपको देखने को मिलेंगे साहब तेजा जी, देवनारायण जी, रामदेव जी, गोगा जी, ऐसे लोक देवता हैं जिनसे ज्यादा क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। जैसे अ, अ, कौन से ऐसे लोक देवता हैं जिनके मंदिर में ईंटों की पूजा की जाती, तो हमें पता है साहब देवनारायण जी महाराज के मंदिर में ईंटों की पूजा की जाती। ये ऐसे क्वेश्चन हैं जो अपने दस बार लाइव क्लासेस में, कई बार रिकॉर्डेड क्लासेस में और कई बार मैराथन के अंदर बैठे, तो क्वेश्चन ऐसे ही आएंगे। दूसरी बात सर, चित्रकला से क्वेश्चन पूर्णतः बार बार देखने को मिलेंगे और मेलों से भी क्वेश्चन आते ही आते हैं, इसको कोई भी रोक नहीं सकता है। तो सर अब क्या करें, इतना सा समय बचा है, क्या रिवीजन करें, किस तरीके से पूरी की पूरी रिवीजन की टेक्निक को आप दो मिनट के अंदर बता दो। तो देखो ये जितने भी यहां पर मैंने टॉपिक लिखे हैं उनको मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देकर बताता हूं। जैसे देखो भैया, ये चलो, मैंने यहां पर आपको कहा कि भैया आपको पांच यहां पर मैप लेने हैं अपने साथ, पांच ले लो, सात ले लो, जितने मन हो उतने ले लो, ठीक है। मैप बढ़िया सा आपका पॉलिटिकल मैप लेना राजस्थान का, जिसके अंदर जिले बने हुए। अब अगर हमें पता है कि सर यहां पर जयपुर है, है ना, तो आपको पांच मैपों के अंदर कैसे कैसे चीजों को याद रखना है। देखो, जहां पर भी जयपुर लिखा हुआ है उसके बारे में दो दो तीन तीन छोटी छोटी सी बातें, बिल्कुल छोटी छोटी सी बातें जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, उनको बता दो। सब-, सबसे पहले सर बात कर लेंगे कि जयपुर में कोई सभ्यता है क्या, तो हाँ सर सभ्यता है। कौन सी वाली है सर? जयपुर के आसपास में हमें देखने को मिलती है बैराट सभ्यता, बैराट सभ्यता, ठीक है भाई, बैराट, उसकी राजधानी कौन सी हो जाएगी? विराटनगर। क्या क्या मिला है वो सारी की सारी बातें यहाँ पर लिख दो। जयपुर के अंदर राजवंश कौन सा था, तो सर हम बता देंगे दो मिनट में, कछवाहा राजवंश था, कछवाहा राजवंश था। पूरी बात बता दो तो साहब कछवाहा राजवंश की जो चार राजधानियां थी वो यहीं पर बिल्कुल इंपॉर्टेंट तौर पे लिख लो। जयपुर की स्थापना कब हुई, जयसिंह के बारे में लिख लो, मिर्जा राजा जयसिंह के बारे में लिख लो। चार पांच फैक्ट्स जो बार बार आ रहे हैं, जो हम भूल रहे हैं, जो याद है उनको मत लिखो, जो हम बार बार भूल रहे हैं उन्हीं फैक्ट्स को यहां पर इंपॉर्टेंट तौर पर लिख लो। अगला मैप लिया, उसमें भी तो जयपुर होगा, तो सर वहां पर हम जयपुर के मेले के बारे में लिख लेंगे कि सर वहां पर मेले भरते हैं, कौन सा? सर शीतला माता का मेला भरता है। सर हमें इंपॉर्टेंट तौर पे, अ, देखने को मिलता है कि बाणगंगा का मेला भरता है, ठीक है। डांस की बात है तो सर यहाँ पे जयपुर का बड़ा घूमर डांस जो है वो बड़ा प्रचलित है। एकीकरण की बात करें तो यहाँ पर हमें जमनालाल बजाज द्वारा और उससे पहले कर्पूरचंद पाटनी द्वारा प्रजामंडल की, अ, पूर्णतः स्थापना हुई। फिर एकीकरण की बात करूं तो अपन देख सकते हैं कि साहब कौन से चरण के अंदर जयपुर का पूर्णतः विलय हुआ। यानी हर एक मैप में हर जिले के बारे में एक पूरे के पूरे मैप में यहाँ पे जयपुर का ले लिया, जोधपुर का ले लिया, बीकानेर का ले लिया, नीचे हमने वागड़ वाला क्षेत्र ले लिया, हमने उदयपुर वाला क्षेत्र ले लिया, हाड़ौती वाला क्षेत्र ले लिया, सारे के सारे चीजों को, टॉपिक को अपन ने पांच सात मैप में ही रिवाइज कर करके रखना है। अब सबसे बड़ा प्रश्न आता है सर नई और पुरानी जीके का। तो लाडलो देखो, नई और पुरानी जीके के बारे में मत फंसो। मैं क्यों आपको कह रहा हूं मत फंसो, उसका एक एग्जाम्पल देता हूं। देखो ये सारे के सारे जो टॉपिक है वो किसमें होते हैं, तो सर आरबीएससी बोर्ड की पुरानी किताबों में। अब आरबीएससी बोर्ड की पुरानी किताबों में तो नई चीजें नहीं छपी है, तो सिंपल सी बात ये समझो कि आपको अपने ज्ञान को सिर्फ और सिर्फ कॉमन सेंस के हिसाब से देखना है। जैसे छोटा सा मैं एक एग्जाम्पल देता हूं आपको, कोई सा भी जो नया जिला बना है वहां से सबसे पहले तो क्वेश्चन अवॉइड किए जाएंगे। अगर क्वेश्चन पूछ भी लिया जाता है तो ऐसा क्वेश्चन आएगा जिसका आप आंसर बड़ी आसानी से दे सको। जैसे नीम का थाना और सीकर पे से क्वेश्चन आएगा तो आप बड़ी आसानी से दे सकते हो कि साहब नीम का थाना में क्या है, सीकर में क्या है। ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं आएगा जो आपको कंफ्यूज करे और नई और पुरानी जीके के बीच में जो आपकी परेशानी चल रही है ना उसको और ज्यादा बढ़ाए। तो इससे बिल्कुल परेशान मत होना, आप चीजों को याद करो बेसिक बेसिक तरीके से। आसपास का क्षेत्र भी याद कर लोगे तो एलिमिनेशन मेथड का इस्तेमाल हो जाएगा। अब छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं, अगर किसी जगह पर कोई नया जिला बना है, ठीक है, तो वो जो उसके पुराना जिला था वो ऑप्शन के अंदर ही नहीं आएगा, और अगर ऑप्शन के अंदर आ भी जाए तो आप ये देखो कि चार में से आप दो ऑप्शन को बड़ी आसानी से एलिमिनेट कर लोगे और फिर दो ऑप्शन में से आंसर देकर आ जाना।
तो इस बात से परेशान मत होना, ये नए जिले और पुराने जिले के चक्रों में आप मत पड़ो, परेशान मत हो। क्वेश्चन ऐसा आएगा जो बिल्कुल आपका आता हो, यहां तक बात ध्यान रखना। अब सर बाय चांस अगर नए जिलों से सारे क्वेश्चन आ गए तो क्या करेंगे भाई? कोई सा भी एग्जाम का अगर पेपर हो ना, तो समझो कि अगर 100 मार्क्स का पूरा 100 क्वेश्चन आ रहे हैं किसी भी पेपर के अंदर, तो एक बात ध्यान रखो, 60 क्वेश्चन जो है ना वो मॉडरेट आते हैं। मॉडरेट का मतलब बिल्कुल ठीक ठाक से स्तर के आते हैं। इसमें से 20 क्वेश्चन जो है वो हमेशा ईजी आते हैं और 20 क्वेश्चन जो है हमेशा टफ आते हैं। अब आप लोग क्या करते हो, आप इन 20 क्वेश्चन के चक्करों में परेशान होते रहते हो। लेकिन भाई ये 60 क्वेश्चन और ये जो 20 क्वेश्चन है, 80 क्वेश्चन तो हमारे हाथ में है ना। जब हमारे हाथ में है तो फिर हम परेशान क्यों हुए? इस वजह से नए जिले पुराने जिले तारीखों के चक्करों में मत पड़ो। बेसिक बेसिक चीजों को रिवाइज करोगे अंत समय में तो कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और आप अच्छी तरीके से चीजों का रिवाइज रिविजन कर सकोगे, चीजों को ध्यान रख सकोगे। तो मेरी आप लोगों से इतनी सी विनती थी, इतना सा निवेदन था। क्लियर हो गई। अब एग्जाम नजदीक है तो क्या करेंगे सर, ये जो आपने टॉपिक बताया उनको रिवाइज कर लेंगे, और जो अन्य टॉपिक हमने जो उन लाइव क्लासेस के दौरान वन लाइनर बनाए थे, मैंने आपको बताया ही था कि लाइव क्लासेस को कैसे इस्तेमाल करना है, वो जो वन लाइनर बनाए थे वो हमारी कॉपी तैयार है 4-5 पन्नों की। अगर किसी ने नहीं भी बनाए तो इंटू टू की स्पीड पे अगर देखोगे तो आज भी पूरा रिविजन हो सकता है बिना किसी देरी के, बिना किसी परेशानी के। ठीक है, तो इतनी सी बात आपको ध्यान रखनी थी। नए और पुराने जिलों के चक्करों में मत होना। कमेंट आ जाते हैं सर ये तो आपने पुराने जिले का बता दिया, सर ये तो नए जिले का बता दिया। उन कमेंट को आप नजरअंदाज करो, अपना फोकस किस पे करो, अपना फोकस करो कि अगर जहां नए जिले में ऑप्शन दे रखा है तो हम नया जिला टिक करेंगे, नया जिला दे ही नहीं रखा तो सब पुराना जिला टिक करेंगे, जिसके आने के चांसेस हमें ज्यादा देखने को। तो आज का ये सेशन इतना ही। आशा करता हूं ये सेशन आपको अच्छा लगा होगा। मिशन ज्ञान के परिवार के साथ बने रहें और इन क्लासेस को निरंतर शेयर कीजिए। अंत में एक ही बात, भारत है मेरी जान और मिशन है मेरा ज्ञान। जय हिंद, जय भारत और जय Rajasthan. Thank you, thank you so much.